शेमारू के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
काजल तुम्हारी भाभी मेरे बचपन की दोस्त है, my best friend. मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि उसके साथ ऐसा कभी होगा। I met Karan, एक बार मैं उसे मिला था। नाइस गाय, बहुत चाहती थी उसे, बहुत प्यार करती थी।
भैया भी भाभी से बहुत प्यार करते थे। They made such a beautiful couple. पता नहीं किसकी गंदी नजर लग गई उन दोनों को।
वैसे हुआ क्या था?
शादी को 2 महीने भी तो नहीं हुए थे। भैया और भाभी हेलीकॉप्टर में हमारे ऋषिकेश वाले फार्म हाउस जा रहे थे कि तभी एक्सीडेंट हो गया। हेलीकॉप्टर गंगा में जा गिरा। भैया तो बस वहीं चल बसे, लेकिन भाभी बच गई, मौत से भी बदतर जिंदगी जीने के लिए। 4 महीने तक तो वो कोमा में ही पड़ी रही, बेहोश। और जब उन्हें होश आया और पता चला कि भैया नहीं रहे, वो तो एकदम पत्थर से ही हो गई। तब से उनकी हालत यही है। वो किसी भी तरह अपनी जिंदगी को खत्म कर देना चाहती हैं। उन्होंने अपने दिल में एक वहम बैठा लिया है कि भैया की मौत की जिम्मेदार वही हैं, क्योंकि खराब मौसम में उन्होंने भैया को हेलीकॉप्टर उड़ाने की जिद की थी। हम लोगों ने उन्हें कितना समझाया, लेकिन वो समझने को तैयार ही नहीं। ना किसी की सुनती हैं ना मानती हैं।
सुनेगी, जरूर सुनेगी और समझेगी भी, क्योंकि अब मैं आ गया हूं। And I promise you I will bring her back to life.
She's resting. Let's go.
भाभी देखो तो तुमसे कौन मिलने आया है।
हाय, ये क्या तरीका हो दोस्तों से मिलने का? हाँ, ना हाय, ना हेलो, ना स्टूपिड। ए कम ऑन, मुझसे बात करो ना। काजल प्लीज मुझसे बात करो, प्लीज मुझसे बात करो काजल, बात करो मुझसे काजल।
Raj,
ये मुझसे बात क्यों नहीं करती जिया? इस तरह तो ये घुट घुट के मर जाएगी। दर्द पत्थर बन के बैठ गया इसके सीने में। हमें किसी भी हालत में इस पत्थर को पिघलाना होगा।
दिल नहीं कर रहा मालती, बस करो।
अरे मोंटी, you here?
थोड़ा तो लीजिए ना। जिया, तुम अकेली कैसे आ गई? Raj कहाँ है?
मम्मी वो हॉस्पिटल में ही रुक गए भाभी के पास।
अच्छा।
भाभी के साथ? वो क्यों?
चाचू वो भाभी के बचपन के दोस्त हैं।
अच्छा, मैंने तो सोचा कि वो तुम्हारा दोस्त है।
मोंटी वो मंगेतर है मेरा, दोस्त वो भाभी का है।
अरे हाँ, याद आया, करण की शादी में लड़का नाच गा रहा था। तुम तो थी नहीं, अमेरिका एग्जाम्स दे रही थी। करण ने ही इसे पहचान कराई थी कि ये काजल का बेस्ट फ्रेंड है।
काजल, तुम्हें याद है तुमने मुझसे क्या कहा था? कि किसी इंसान के चले जाने से दुनिया खत्म नहीं हो जाती। तुमने ये भी कहा था कि चले जाने वाले के नाम का बहाना लेकर अगर कोई अपनी जिंदगी बर्बाद करता है तो अपने प्रेम का ही नहीं बल्कि उसका भी अपमान करता है जो चला गया है। और तुम वही कर रही हो काजल, करण का अपमान। जरा सोचो, अगर वो कहीं है तो क्या तुम्हें इस हाल में देखकर खुश होगा वो? काजल, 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 तुम चाहती थी ना कि मैं पायलट बनूं। लो मैं बन गया पायलट। देखो मेरी तरफ, याद है तुम्हें मैंने तुमसे वादा किया था कि मैं तुम्हें आसमान की सैर कराऊंगा। So come on, let's go, let's get ready, let's catch the bloody plane, let's touch the sky. आसमान को चीरते हुए हम अपने प्लेन को ले जाएंगे जहां विजिबिलिटी एकदम जीरो हो जाती है। Mayday, Mayday, Mayday. और एरोबैटिक करेंगे, स्ट्रैपिंग करते हुए हमारी रफ्तार और तेज हो जाती है, हम और ऊपर चले जाते हैं और हम अपने प्लेन को 10,000, 20,000, 30,000, 40,000 फीट ऊपर ले जाते हैं और साट करके अपने प्लेन को नीचे लेके आते हैं। और आसमान को चीरते हुए हम अपने प्लेन को नीचे लाते हैं और हमारा दिल धक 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 करने लगता है।
और उसके बाद हम आसमान को पीछे छोड़ देते हैं और जमीन उठ के हमारे करीब आने लगती है और हमारी रफ्तार और तेज हो जाती है, और तेज हो जाती है और हम अपने लिवर को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, लेकिन हमारा लिवर आउट ऑफ कंट्रोल है। हमारा प्लेन आउट ऑफ कंट्रोल है और हम जमीन की तरफ तेजी से गिरते हुए चले जा रहे हैं, जा रहे हैं, जा रहे हैं और धड़ाक करके हमारा प्लेन जमीन को लगता है। काजल! प्लेन के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं, सब खत्म हो जाता है, सब कुछ खत्म हो जाता है। काजल, काजल, अपने आप को संभालो काजल, मेरी बात सुनो काजल, काजल बस करो, काजल लुक एट मी, मेरी बात सुनो काजल, संभालो अपने आप को, संभालो Kajal, Kajal look at me, Kajal, Kajal अपने आप को संभालो, look at me, look at me, मैं कहता हूं होश में आओ, संभालो अपने आप को।
मेरा घर, मेरा घर।
काजल बस संभालो अपने आप को, नहीं
रो लेने दो राज, अब तक मेरे पास वो कंधा नहीं था जिस पर मैं सर रख के रो सकती।
बस।
तुम क्यों आए राज मुझे बचाने? मेरी जिंदगी इतनी कीमती नहीं है।
मेरे लिए मेरे दोस्त की जिंदगी के बहुत मायने हैं। बस अपने आप को संभालो, सब ठीक हो जाएगा। मैं तुम्हें यहां से ले जाऊंगा।
Madam juice.
Thank you. तो अब मैं क्या समझूं कि तुम अपने आप को संभाल लोगी? संभाल लोगी ना? तुम तो इतनी समझदार हो काजल, तुम्हें मैं क्या समझाऊं। तुम अच्छी तरह जानती हो जो लोग इस दुनिया से चले जाते हैं वो वापस लौट के नहीं आते। उन्हें भुला देने में ही अक्लमंदी है, है ना?
यादों पर पहरे नहीं बिठाए जा सकते राज। तुम ही कहो, क्या तुम एक पल के लिए भी मुझे भूल पाए?